इतिहास की पुस्तक दूसरा भाग अध्याय 32, सनेरिब की सेना की चड़ाई और निवास इन बातों और ऐसे प्रभंद के बाद अश्यूर का राजा सनेरिव ने आकर यहुदा में प्रवेशकर और गढ़वाले नगरों की विरुद्धर डेरे डाल कर उनको अपने लाब के लिए लेना चाहाँ यह देखकर कि सनेरिव निकट आया है और येरुशलेम से लटने की मनसा करता है हिचकिया ने अपने हाकिमों और वीरों के साथ यह सम्वति की कि नगर के बाहर के सोतों को पटवा दे और उन्होंने उसकी सहयता की इस पर बहुत से लोग इकटे हुए और यह कैकर कि अश्यू यहां आये और आकर बहुत पानी पाए उन्होंने सब सोतों को पाड़ दिया और उस नदी को सुखा दिया जो देश के मध्य होकर बहिती थी फिर हिचकिया ने हियाव बांध कर शहरपनाह जहां कहीं टुटी थी वहाँ वहाँ उसको बनवा दिया और उसे घमुटों के बर मतावर उचा किया और बाहर एक और शहरपनाह बनवाई और दाउतपुर में मिलो को दुट किया और बहुत से तीर और ढाले भी बनवाई तब उसने प्रजा के उपर सेनापती नियूक्ति किये और उनको नगर के फाटक के चौकों में इकटा किया और यह कहकर उनको बाणदो और दुड़ो हो तूम न तो अश्चुर के राजा से डड़ो और न उसके संकी सारी भीड से और न तुम्हारा मन कच्चा हो क्योंकि जो हमारे साथ है वह उसके संगियों से बड़ा है तक सहारा तो मनुष ही है परंतु हमारे साथ हमारी साहता और हमारी ओर से युद्ध करने को हमारा परमिश्वर यहोवा है इसलिए प्रजा के लोग यहुदा के राजा हिचकिया की बातों पर भरोसा किये रहे इसके बाद अशूर का राजा सनहरी जो सारी सेना समेख लाकिश के सामने पड़ा था उसमें अपने करमचारियों को यहुदा के राजा हिचकिया और उन सब यहुदियों से जो यहुदा के राजा यो कहने के लिए भेजा कि अशूर का राजा सनहरी कहता है कि तुम्हें किसका भरोसा है जिससे कि तुम घेरे हुए यरुष्ले में बैठा हूँ क्या हिचकिया हथ तुमसे यह तैकर कि हमारा परमिश्वल यहोवा हमको अशूर के राजा के पंजे से बचाएगा तुम्हें नहीं भर्माता है कि तुमको भूको प्यासो मारें? क्या उसी उजीहा ने उसके उचिस्थान और वेडिया दूर करके यहुदा और येरुशलिम को आग्या नहीं दी कि तुम एक ही वेडि के सामने दंडवत करना और उसी पर धूप चलाना? क्या तुमको मालूम नहीं कि मैंने और मेरे पुर्खाओं ने देश के सब लोगों से क्या क्या किया है? क्या उन देशों की जातियों के देवता किसी भी उपाय से अपने देश को मेरे हाथ से बचा सके? जितनी जातियों का मेरे पुर्खाओं ने सब्त्यानाश किया है, उनके सब देवताओं में से ऐसा कौन था जो अपनी प्रजा को मेरे हाथ से बचा सका हो? फिर तुम्हारा देवता तुमको मेरे हाथ से कैसे बचा सकेगा? अब हिचकिया तुमको इस रिती भुनाने अत्मा भाहिकाने न पाए और तुम उसकी प्रतिती न करो, क्योंकि किसी जाती या राज्य का कोई देवता अपनी प्रजा को न तो मेरे हाथ से और उन्हें मेरे पुर्खाओं के हाथ से बचा सका? यह निश्चा है कि तुम्हारा देवता तुमको मेरे हाथ से नहीं बचा सकेगा? इससे भी अधीक उसके करमचारियों ने यहोवा परमिश्वर की और उसके दास हिचकिया की निंदा की, फिर उसने ऐसा एक पत्र भीजा जिसमें इस्राइल के परमिश्वर यहोवा की निं यहा का देवता भी अपनी प्रजा को मेरे हाथ से नहीं बचा सकेगा? और उन्होंने उचे शब्द से उन यरुश्वर वासियों को जो शहर पना पर बैठे थे, यहुदी बोली में पुकार कर कि उनको डरा कर घवराहट में डाल दे, जिससे नगर को उन ले ले और उन्हो के बनाय हुए हैं, तब इस घट्नाव के कारण राजा हिच किया, और आमोस के पुत्र यशायह नभी दोनों ने प्रार्थना किया, और स्वर्ग की ओर दोहाई भी, तब यहुदी एक दूत भेजा, जिसने अशुर के राजा की छावनी में सब शूर्वीरों, प्रधानों और सेनापकियों को नाश किया, और वहाँ लज्जित होकर अपने देश को लवट गया, और जब वहाँ अपने देवता के भावन में था, तब उसके निज़े पुत्रों ने वही उसे तलवार से मार डाला, यो यहँवा ने हिच किया है, और येरुशलेम के निवासियों क अश्यूर के राजा सन्हेरी और अपने सब शत्रों के हाथ से बचाया, और चारो और उनकी अगुवाई की, और बहुत लोग येरुशलेम को यहवा के लिए भेट और यहुदा के राजा हिच किया के लिए अनमोल वस्तुए ले आने लगी, और उस समय से वह सब जाक्तिय क्योंकि दुष्टी में महान ठैरा, हिचकिया का उत्तम चरित्र, उन दिनों हिचकियाह ऐसा रोगी हुआ कि वह मरा चाहता था, तब उसने यहुआ से प्रात्न की और उसने उससे बाते करके उसके लिए एक चमतका दिखाया, परन्तु हिचकियाह ने उस उपकार का बदला क्योंकि उसका मान फुल्ठा था, इस कारण उसका कोब उस पर और यहुदा और यरुश्लेम पर बढ़का, तब हिचकियाह यरुश्लेम के निवासियों समें अपने मन के फूलने के कारण दीन हो गया, इसलिए यहुआ का क्रोध उन पर हिचकिया के दिनों में न भढ़का और हिचकिया को बहुत ही धान और विभव मिला, और उसने चांदी, सोने, मनियों, सुगंद द्रव्य, धालों और सब प्रकार के मनभावने पात्रों के लिए भंडार बनवाए, फिर उसने अन्न, नया दाखमद, टकाते, इसके लिए भंडार और सब भाती के पशों के ल देलों की संपत्ती इकटी कर ली, क्योंकि परमेश्वर ने उसे बहुत ही धन दिया था, उसी हिचकियाहा ने गिहोन नदी के उपर के सोते को पाट कर, उस नदी को नीची की ओर दाउदपुर की पश्चिम अलंग को सिधा पहुचाया, और हिचकियाहा अपने सब कामों मे क्रुतारता होता था, तब ही जब बाविल के हाकिमों ने उसके पास उसके देश में किये हुए चमतकार की विशे पूचते को दूट भीजे, तब परमेश्वर ने उसको इसलिए छोड़ दिया, कि उसको परक कर उसके मन का सारा भेव जान ले, इचकियाहा के और काम और उ में लिखे है, अंतने हिचकियाह अपने पुरुखाओ के संग सो गया, और उसको दावत की संतान के कबरिस्तान में चढ़ाई पर मिट्टी दी गई, और सब यहुदियों और यरुशलेम के निवासियों ने उसके मुत्य पर उसका आधर मान किया, और उसका पुत्र मनश्य उसके स्थान पर राज्य करने लगा